To my channel. आज हम पढ़ने वाले हैं Theory of Machine में watt governor के बारे में। जानेंगे watt governor क्या होता है और वो कैसे काम करता है। सबसे पहले हम जानेंगे watt governor. Watt governor का जो कि आप डायग्राम देखोगे, ये डायग्राम जो होता है ये watt governor का डायग्राम होता है। इसका मेन काम होता है किसी भी चीज़ का जो डिस्चार्ज हो रहा है, जैसे इंजन में, इंजन में इस ये डिस्चार्जिंग को कंट्रोल करता है। कंट्रोल करने के लिए मेनली ये गवर्नर का इस्तेमाल होता है। ये जो डायग्राम है ये watt governor का डायग्राम है। Watt governor का डायग्राम में देखेंगे, इसके सबसे पहले पार्ट्स देखेंगे। ये जो हिस्से होते हैं इसके, ये इसके आर्म कहलाते हैं, इसको आर्म बोलते हैं। बीच में जो होता है वो स्पिंडल होता है। साइड में जो बॉल होती है इसको हम फ्लाई बॉल बोलते हैं। इसके अलावा इसमें अटैच होता है जो स्लीव होता है, और स्लीव से जो हाथ बेल, बेल क्रैंक लीवर एक अटैच होता है जो कि थ्रोटल वाल्व में अटैच होता है। ये थ्रोटल वाल्व है। इसके अलावा ये जो कनेक्ट होता है ये बेवल गियर में कनेक्ट होता है। बेवल गियर में ये इस टाइप से रोटेट करता है और ये इस टाइप से रोटेट करता है, और ये इस टाइप से जब ये रोटेट करता है, रोटेट होने के बाद ये क्या करता है, ये बॉल का काम होता है, ये इसको बैलेंस बना के रखता है। इसको अभी रोटेट करता है तो रोटेट करने पर ये इस टाइप से रोटेट करेगा तो ये जो स्पिंडल स्लीव है, स्लीव रोटेट करेगा, जिसके द्वारा जो fly wheel bell crank lever है, बेल क्रैंक लीवर जो जो थ्रोटल वाल्व होता है इसको कंट्रोल करके रखता है। इसमें अगर कोई एयर प्रेशर वगैरह लगता है तो एयर प्रेशर के द्वारा ये थ्रोटल वाल्व को कंट्रोल करता है। इसको हम watt governor बोलते हैं। Watt governor में क्या होता है, ये स्पीड को कंट्रोल करके रखता है मेन, चाहे फ्लो का स्पीड हो कोई भी हो, तो इसके लिए हम फ्लो के लिए इस्तेमाल करते हैं watt governor का। इसमें कि ये आर्म होते हैं दोनों भाग, ये स्पिंडल होता है और ये फ्लाई बाल होते हैं और ये स्लीव होता है, ये बेवल गियर होता है, यहाँ पर लगा होता है। एक यहाँ पर अटैचमेंट होता है और एक इस वाले गियर में अटैच होता है। जब ये रोटेट करता है इस शाफ्ट के द्वारा तो ये भी रोटेट करता है। इससे बेल क्रैंक लीवर अटैच होती है और बेल क्रैंक लीवर अटैच होता है थ्रोटल वाल्व पर। अब इसे काम कैसे करता है, इसमें जो बेवल गियर होता है ये क्या करता है, ये कंटिन्यू इस पर ये रोटेट करता है। जब ये रोटेट करता है तो इसके द्वारा इनके टीथ कनेक्ट होने के कारण ये स्पिंडल भी रोटेट करता है। स्पिंडल रोटेट करता है तो स्पिंडल इस टाइप से ये कंटिन्यू रोटेट करता है और फ्लाई बॉल होती है इसको बैलेंस बना के रखती हैं। और ये इसके द्वारा यहाँ से जो स्लीव होती है, स्लीव के द्वारा बेल क्रैंक लीवर के द्वारा थ्रोटल वाल्व को कंट्रोल करता है। Watt governor का Mathematically Formation में जाएंगे तो सबसे पहले इसका फ्री बॉडी डायग्राम देखना पड़ेगा। तो watt governor and its type बताया गया है। इसमें watt governor में एक पी पॉइंट होता है जो कि यहाँ मीटिंग पॉइंट होता है, यहाँ बॉल का पॉइंट होता है, सेंटर पॉइंट बॉल, और यहाँ पर ये होता है स्लीव लगी होती है, स्लीव होती है जिसको हम सिंपल पेंडेड टाइप का हम पहले पढ़ रहे हैं इसमें। तो इस जो बॉल होती है, बॉल में दोनों तरफ से ये बैलेंस होता है, एक जैसा बराबर होता है। ये ओ पॉइंट होता है ओ से पी पॉइंट के लिए। तो इसमें क्या होता है, जो टी टेंशन होती है यहाँ से पी से यहाँ तक सी पॉइंट तक, बॉल के सेंटर तक, सेंटर बॉल से यहाँ से एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जाता है जो कि एफ सी रहता है, और एक में वेट रहता है डब्लू के बराबर जो रहता है। इसके बाद इसका ओपन आर्म टाइप देखें अगर, तो ऊपर का आर्म देखें तो ऊपर के आर्म में क्या होता है, पी और पी पॉइंट जो होता है दोनों बराबर बैलेंस में होता है, वो इसका मिड पॉइंट होता है, और इसके जो बॉल है, बॉल तक का जो हाइट होती है इसको height of governor बोलते हैं। अगर पिन टाइप का है, ओपन आर्म टाइप है, मतलब जिसमें जो आर्म है इसके दोनों यहाँ पर मीट कर रहे हों, जैसा कि इसमें किया हुआ है। अगर क्रॉस टाइप का है, क्रॉस आर्म टाइप का है, तो इसमें क्या होगा, जो आर्म है दोनों इस पॉइंट के द्वारा क्रॉस करेंगे, यहाँ पर आगे जाएगा और ये वाला यहाँ पर आगे जाएगा, और बॉल में जो ये रहेगा ये हाइट कहलाएगी ओ पॉइंट पर। तो इसमें तीनों पॉइंट का बताया गया है। एक हमारे पास बॉल का जो होता है वो पी पॉइंट पर मीट कर रहा हो, तो मीट कर रहा हो पी पॉइंट पर, तो यहाँ पर जो टी टेंशन हो जाएगा और एफ सी सेंट्रीफ्यूगल फोर्स और यहाँ पर डब्लू वेट और आर जो रहेगा इसका बीच का डायमेंशन रहेगा, बॉल और इसका एक्सिस का डायमेंशन, जो कि यहाँ पर स्पिंडल होता है। ये स्लीव होता है, स्लीव में ये अटैच होता है यहाँ से। इसके बाद एक हमारे पास ओपन आर्म टाइप का होता है और एक क्रॉस आर्म टाइप का होता है। ओपन आर्म मतलब वो पॉइंट पर मीट कर रहा हो बॉल के द्वारा और यहाँ पर पी पी पॉइंट हो, और एक क्रॉस आर्म टाइप का होगा तो यहाँ से बॉल के द्वारा यहाँ पर एक क्रॉसिंग हो रहा हो जो कि पी पी पॉइंट पर ओ पॉइंट के लिए, और एच इसका height of governor हो जाए। इसके बाद सबसे पहला पॉइंट, कुछ पॉइंट आते हैं इसमें। The point P may be on spindle axis is shown in figure A. जो फिगर ए डायग्राम देखा उसमें जो पिवॉट पी पॉइंट होता है वो स्पिंडल एक्सिस पर होता है। सेकंड है the pivot P may be offset from the spindle axis and the arms when produced intersect at O as shown in figure B. B point में आप देखोगे जो स्पिंडल एक्सिस होता है वहाँ पर पी पॉइंट जो होता है वो एक ऑफसेट पॉइंट होता है आर्म पर। थर्ड लाइन होती है the pivot P may be offset but the arms cross the axis at O as shown in figure C. C figure में आप देखोगे तो इसमें जो एक्सिस पॉइंट होता है ओ पॉइंट पर जो पी पॉइंट होता है वहाँ पर क्या होता है, एक क्रॉस होता है, क्रॉस एक्सिस होता है, जो कि डायग्राम में आपने देखा, तीनों डायग्राम देखा है। फर्स्ट पॉइंट में स्पिंडल एक्सिस पर मीट करता है, दूसरे पर इसमें ऑफसेट होता है स्पिंडल एक्सिस पर, और तीसरा इसमें ऑफसेट होता है और इसमें क्या होता है ओ पॉइंट पर जो कि क्रॉस होता है एक्सिस पर। नेक्स्ट इसमें मैथमेटिकल आता है लेट एम इक्वल टू जो रहता है वो होता है mass of the ball in kilogram में होता है। डब्लू होता है weight of the ball in newtons में, जो कि एम इंटू जी के बराबर होता है। वेट का formula mass into gravity. T होता है टेंशन इन दी आर्म, जो कि न्यूटन्स में रहता है। इसके अलावा ओमेगा, ओमेगा इसमें जो होता है वो होता है angular velocity of the arm है।
And ball about the spindle axis in radian per second में रहता है। आर होता है इसमें radius of the path of rotation of the ball, जो कि horizontal distance from the centre of the ball to the spindle axis in metres में रहता है। एफ सी इसमें होता है वो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होता है acting on the ball in newtons में, M into omega square into R के बराबर होता है। एच इसमें होता है height of the governor in metres में रहता है। सो इतने ये पॉइंट आते हैं। एम जो होता है mass of the ball in kilogram, ball की मास होता है इसमें, और डब्लू जो होता है weight of the ball in newtons में, एम इंटू जी। टी होता है tension in the arm in newtons में, ओमेगा होता है angular velocity of the arm and ball about the spindle axis in the radian per second. R जो होता है radius of the path of rotation of the ball, जो कि horizontal distance from the centre of the ball to the spindle axis in metres में रहता है। एफ सी इसमें होता है centrifugal force acting on the ball in newtons, M into omega square into R के बराबर होता है। एच होता है हाइट ऑफ द गवर्नर जो कि मीटर्स में रहता है। इसके अलावा it is assumed that the weight of the arms, links and the sleeves are negligible as compare to the weight of the balls. Now the ball is equilibrium under the action of force. अब इसके हिसाब से हम लोग इसमें देख, अब बॉल में आपने देखा होगा वहाँ पर एक टेंशन टी लग रहा था और सेंट्रीफ्यूगल टेंशन लग रहा था और वेट लग रहा था। तो सबसे पहले क्या है, the centrifugal force F C acting on the ball, जो कि बॉल इस टाइप से थी, यहाँ पर एक यहाँ पर डब्लू वेट लग रहा था, यहाँ पर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स एफ सी लग रहा था और यहाँ पर जो था वो टेंशन टी था जो कि नेक्स्ट पॉइंट पर अटैच था। तो इसी टाइप से देखेंगे, फर्स्ट जो है वो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स एफ सी है acting on the ball, and second है the tension T in the arm and the weight W of the ball. Taking moments about point O, तो F C into H equal to W into R के बराबर होता है। Centrifugal force into height equal to W into R. W equal to होता है एम इंटू जी, वेट होता है वो होता है एम इंटू जी के बराबर। तो इसकी वैल्यू पुटअप कर देते हैं यहाँ पर M into G into R हो जाता है। सो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का फार्मूला एफ सी इक्वल टू जो होता है वो होता है M into omega square into R होता है। तो इसको हम पुटअप कर देते हैं M into omega square into R into H equal to M G into R के बराबर। एम से एम कैंसिल हो जाएगा और आर से आर कैंसिल हो जाएगा, तो इसको हम कैंसिल करने के बाद एच इक्वल टू आ जाएगा G upon omega square. So when G is expressed in metre per second square and omega in radian per second, then H in the meters, if n is the speed in RPM, so omega equal to हो जाएगा two pi n upon sixty. ये फार्मूला होता है two pi n upon sixty angular velocity का।
चूँकि फार्मूला ये होता है एच इक्वल टू हाइट निकालने का जी अपॉन ओमेगा स्क्वायर, तो एच इक्वल टू हो जाएगा जी अपॉन ओमेगा स्क्वायर। तो ओमेगा की जगह पे क्या कर देंगे, put up two pi N upon sixty यहाँ पर पुटअप कर देंगे। तो एच इक्वल टू हो जाएगा जी की जगह पर nine point eight one upon two pi N upon sixty का होल स्क्वायर। तो इसको हम सॉल्व करें तो आ जाएगा eight ninety five upon N square metres. तो height of governor आ जाएगी eight ninety five upon N square metres के बराबर।